कटिहार जिले की कदवा प्रखंड अद्रगत मधाईपूर पंचायत के अलहंडा खाडी में नदी पर पुल निर्मान की मांग को लेकर ग्रामीनों ने अनुशित कालीन भूखरताल शुरू कर दिया है पुल निर्मान की मांग को लेकर अनिश्चित कालीन भूखरताल पर बैठे अलहंडा युवा क्लब के अध्यक्ष मुहंबत इफ्तिकार आलम ने बताया कि नदी पर पुल नहीं होने से अलहंडा खाडी गाउं दो भागों में बट गया है लोगों को तकरीबन आठ किलोमीटर दूर भूम कर जाना पड़ता है फुल नहीं बनने से गाउं में पहुचने में ग्रामीनों को काफी परिशानी होती है नदी पर पुल निर्मान को लेकर कई बार विधायक और सांसत को आवेदन देकर गुहार लगाई गई लेकिन केवल आश्वासन ही हाथ लगा उस पर अमल नहीं हो सका गाउं के लोग सडक और पुल के जैसी समस्याओं से जूज रहे हैं लेकिन सरकार केवल विधास का ढोल पीट रही है सरकार इस गाउं तक आए तब विधास की असलियत दिखाई देगी गाउं में पुल की समस्या है लेकिन पंच्वाइती राजवेवस्था में भी लोगों की समस्याओं का समधा नहीं होना दुख़त है सारे गरामीन शामिल है क्योंकि सब कोई इस जरूरत को महसूस करते हैं कि जब तक हम आने वाली नसलों को कुछ देख करके जाएंगे क्योंकि हम जो है 1821 में नहीं 2021 के जमाने में जी रहे हैं दुनिया कहां से कहां पहुँच गई लेकिन हम बुनियादी सुविधाएं से क्यों वंचित रहेंगे हमारे बच्चे कब तक पंजाब दिल्ली में जाके मजदूरी करते रहेंगे कब तक हमें सड़क सुविधा से वंचित रखा जागा चोटे चोटे पूल के वज़े से हमारी समाज कटा हुआ है एक दुसरे से मिल नहीं सकते दुख मुसिबत में अगर किसी को डिलिवरी हो जाके मर दिनसी केस हो जाये तो आठ साथ किलो मेंटर आठ किलो मेंटर दूर से घूम कर जाना पड़ता है वही ग्रामीनों ने चेतावनी दी है कि जब तक नदी पर पुल निर्मान की मांग पूरी नहीं होती है तब तक भुखरताल जारी रहेगा कमल कुमार मैं तो बल्या बिलॉन